गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमारा फोर्थ चैप्टर चल रहा है सॉर्टिंग मटेरियल्स इनटू ग्रुप्स। आइए इस चैप्टर को और आगे बढ़ाते हैं। आज जो हम चीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं वो है प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल्स। हमारे आसपास जो चीज़ें हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। अभी हम कुछ एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि ये प्रॉपर्टी क्या है। सबसे पहले जो हम चीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं वो है अपीयरेंस। आपके आसपास इस समय भी बहुत सारी चीज़ें पड़ी होंगी, तो आप उनको ज़रा ध्यान से देखिए, उनकी अपीयरेंस मतलब वो दिख कैसी रही हैं, ठीक है। उनका शेप, साइज, स्ट्रक्चर तो हम आप देख ही रहे हैं, लेकिन क्या उनमें चमक है कि नहीं है। क्या जो चीज़ें आपके पास पड़ी हैं वो हार्ड हैं या सॉफ्ट हैं। जो चीज़ें आपके आसपास हैं क्या वो पानी में घुल सकती हैं या पानी में नहीं घुल सकती हैं। क्या वो पानी में तैर सकती हैं या वो पानी में डूब जाएंगी। क्या जो चीज़ें आपके आसपास पड़ी हैं आप उनके आर पार देख सकते हो या उनके आर पार नहीं देख सकते। तो ये जो सारी चीज़ें हमने अभी डिस्कस की इनको हम कहते हैं प्रॉपर्टीज़। ओके, अब हम इन प्रॉपर्टीज़ को ही बारी-बारी से डिस्कस करेंगे इस पूरे आगे के चैप्टर में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपीयरेंस की। अब जो नीचे आप कुछ पिक्चर्स देखने जा रहे हैं उनको आप ध्यान से देखिएगा। अभी आपके सामने एक पिक्चर आ रही है और ये आप देखकर जान ही गए होंगे कि यह है वुड। ओके, नेक्स्ट जो पिक्चर आ गई, वाओ, आप इसको देखकर कह सकते हैं अरे वाह, ये बहुत ही सुंदर है, कितने चमकीले हैं। ये है सिल्वर और गोल्ड, चांदी और सोना। नेक्स्ट आपको एक वायर नज़र आ रही होगी, हाँ जी, ये है कॉपर वायर। अब आपको यहाँ कुछ स्ट्रक्चर नज़र आ रहा, आ रहा होगा, आप बोलेंगे हाँ ये तो सरिया है, आयरन बार्स हैं। तो इन चारों में से अगर आप वुड को देखें तो उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बाकी इन तीनों में है, और वो है, अभी हम डिस्कस करेंगे क्या नहीं है वुड के पास। तो वुड के पास अपनी शाइन नहीं है। वुड जो है, लकड़ी जो है, उसके पास अपनी चमक नहीं होती है, बहुत ही डल होता है उसका लस्चर। लस्चर का मतलब चमक। लेकिन हम इसी वुड को किसी चीज़ की कोटिंग करके उसको शाइनी बना सकते हैं, है ना। वार्निश कर दो या उसके ऊपर हम कोई पेंट कर दें तो वही वुड जो है वो शाइनी बन जाता है।
अब दूसरी तरफ जो हमने चीज़ें देखी, सिल्वर, गोल्ड, कॉपर, इन सब के सरफेस नेचुरली शाइनी होते हैं, चमकदार होते हैं। तो ऐसी चीज़ें आपके सामने अगर कोई हैं आपके आसपास तो हम उनको एक अलग ग्रुप में डाल सकते हैं, मेटल्स। और वुड जैसी चीज़ों को हम नॉन मेटल्स में डाल सकते हैं, क्योंकि जो मेटल नहीं है वो नॉन मेटल होगी। ओके, तो ये एक क्राइटेरिया है जिसमें जिसके बेसिस के ऊपर आप अपने चारों तरफ की चीज़ों को बांट सकते हैं। नेक्स्ट और क्राइटेरिया क्या है वो भी देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले अभी जो हमने शाइनी नेचर की बात की, वो कुछ मेटल्स जैसे सोना है, चांदी है, समय के साथ साथ उनकी चमक धीरे धीरे फीकी होने लगती है। वो क्यों होने लगती है? क्योंकि बहुत सारी मेटल्स एयर और मॉइस्चर के साथ हमारे इन्वायरमेंट में जो नमी है या जो एयर है उसके साथ रिएक्ट करती हैं। और इसका एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल आपको नीचे पिक्चर्स में दिखाई दे रहा होगा। लोहा, आयरन, आयरन जो है एयर और मॉइस्चर के साथ बहुत जल्दी रिएक्ट करता है और हम कहते हैं कि लोहे को जंग लग गया। तो जंग लगना क्या है? ये लोहे का एक रिएक्शन है एयर और मॉइस्चर के साथ, जिसके कारण उनका जो शाइनी नेचर है वो धीरे-धीरे एक तरह से हटने लगता है, कम होने लगता है। लेकिन अगर हम किसी चीज़ से इस, ये जो ब्राउन सी चीज़ आपको रस्ट दिख रही है, इसको हम किसी चीज़ से, किसी हार्ड चीज़ से खुरच कर निकाल दें तो आपको इसके नीचे फिर से शाइनी सरफेस नज़र आने लगेगा। नेक्स्ट जो हम प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं वो है सॉफ्ट एंड हार्ड। अब आप खुद इसके बारे में बता सकते हैं जब आप अगली पिक्चर्स देखेंगे तो। देखिए, अब आपके सामने तीन पिक्चर्स हैं। एक छोटा सा टेडी है, कुछ बॉल्स हैं और आपको कुछ साबुन दिख रहा होगा। अब आप बताइए कि क्या आप इस टेडी बियर को अपने हाथों से दबा सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं? आप बोलेंगे हाँ। ये जो बॉल आपको दिख रही है, क्या आप इसको अपने हाथों से दबा सकते हैं? आप बोलेंगे हाँ। ये जो साबुन है, क्या आप इसको अपने हाथों से या नाखून से थोड़ा-थोड़ा खुरच सकते हैं? आप बोलेंगे हाँ सर, हम खुरच सकते हैं, स्क्रैच कर सकते हैं इस पे। क्या आप चाकू से इन तीनों को बड़ी आसानी से काट सकते हैं? आप बोलेंगे हाँ। तो ऐसी चीज़ें, ऐसे मटेरियल जो अभी आपके आसपास हैं, अगर आप उनको कंप्रेस कर सकते हो, उसको खुरच सकते हो या उसको आप आसानी से काट सकते हो, इस तरह के मटेरियल्स को हम सॉफ्ट मटेरियल्स कहते हैं।
अब आगे क्या आने वाला है? हार्ड मटेरियल्स। अब हार्ड मटेरियल्स अगर आप देखें, पत्थर, क्या पत्थर को आप कंप्रेस कर सकते हो, दबा सकते हो, काट सकते हो चाकू से, आसानी से, इजीली, मतलब हाथों से आसानी से? आप बोलेंगे नहीं सर, वुड है, इतनी बड़ी लकड़ी के लट्ठे हैं, क्या आप इनको दबा सकते हो? क्या आप इनको खुरच सकते हो? क्या आप आसानी से इनको काट सकते हो? वुड को जहाँ तक काटने की बात है, आप बोलेंगे हाँ सर मैं काट सकता हूँ, लेकिन वो एक स्पेशल औजार होता है जिसको हम बोलते हैं आरी, है ना। छोटी सी लकड़ी को तो आप काट भी सकते हो, लेकिन अगर बड़ी लकड़ी हो तो आप उसको काट, उसको काटना मुश्किल है। नेक्स्ट जो चीज़ आपको डंबल्स दिखाई दे रहे हैं जो कि लोहे के बने हैं। देखो आप लोहे को खुरच भी नहीं सकते, लोहे को दबाएंगे तो वो कंप्रेस नहीं होगा, ना ही हम इसको चाकू से आसानी से काट सकते हैं। तो ऐसी चीज़ें जिनको हम ना दबा सकते हैं, ना खुरच सकते हैं और ना ही आसानी से हम उनको काट सकते हैं, ऐसी चीज़ें हार्ड कहलाती हैं। इसके बाद की प्रॉपर्टीज़ हम बच्चों नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।